बहुत बहुत स्वागत है सभी का हमारे youtube channel StudentsMedia में। मैं हूं राज और आप देख रहे हैं StudentsMedia youtube channel. वैसे छात्र छात्राएं जो टीचिंग फील्ड में जाना चाहते हैं उनके लिए तो आपको है कि पहले B.Ed करना होगा या D.El.Ed करना होगा। ये दोनों कोर्स में से आप कोई एक कोर्स कर करके आप शिक्षक बनने के लिए ये पहला स्टेप है आपका B.Ed या D.El.Ed। उसके बाद जो भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स होते हैं, जो भी टर्म्स एंड कंडीशंस होती हैं आयोग के, आपको उनको फुलफिल करना पड़ता है। आपके कुछ कमेंट्स मैंने देखे कि सर B.Ed पहले करें या D.El.Ed करें या दोनों कर लें, तो मेरे हिसाब से तो दोनों करना ठीक नहीं होता है, क्यों उतना उतना पैसा बर्बाद करना चाहिए, लेकिन आपकी मर्जी, वो आप कर सकते हैं। तो पहले हम ये देख लेते हैं कि B.Ed कौन-कौन कर सकता है, खर्च कितना लगता है, यदि हम B.Ed कर लेते हैं तो फिर हमें फ़ायदा क्या होगा, और D.El.Ed पर फिर वही बात कि D.El.Ed कौन-कौन कर सकता है, खर्च कितना लगता है और इसको कर लेंगे तो फ़ायदा क्या होगा। उसके बाद हम बात करेंगे कि आपको B.Ed करना चाहिए या D.El.Ed करना चाहिए। तो मैंने कुछ स्ट्रक्चर यहाँ पर बना रखी है जिसमें योग्यता, खर्च वगैरह को लेकर के और किस क्लास के आप शिक्षक बन सकते हैं उनके बारे में यहाँ पर जानकारी है। तो पहले ये कोर्स में देखिए B.Ed और D.El.Ed मैंने लिख रखी है। तो पहले हमें B.Ed को समझते हैं। B.Ed करने के लिए आपके पास किसी भी विश्वविद्यालय से मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय होना चाहिए, स्नातक कंप्लीट होना चाहिए, ग्रेजुएशन कंप्लीट होना चाहिए या ग्रेजुएशन लेवल की कोई भी डिग्री आपके पास होनी चाहिए जो ये सर्टिफाइड करता हो कि आप ग्रेजुएट है, तो स्नातक होना चाहिए। उसके बाद जो भी एंट्रेंस एग्जाम वगैरह होता है वो एक लंबी प्रक्रिया है, उस पर हम बात नहीं करते हैं, हम डायरेक्ट जो मेन मेन पॉइंट है उस पर बात करते हैं। यदि आपका स्नातक है, आपको B.Ed भी करना है तो खर्च में देख लीजिए। B.Ed का बिहार में जो है ना सात आठ कॉलेज है, दस है डिपार्टमेंट वगैरह मिला करके, लेकिन सब में एडमिशन नहीं हो पाता है। किसी कभी कभी सात या आठ कॉलेज में, ये गवर्नमेंट कॉलेज की हम बात कर रहे हैं, तो लगभग आठ सौ से सात सौ से आठ सौ सीट मानिए ना जो गवर्नमेंट कॉलेज है जिस पर एडमिशन होता है, तो आठ सौ सीट मोटा मोटी मान के चलिए, विकास तो इधर चाहे उधर, लेकिन आठ सौ मान के चलिए। गवर्नमेंट कॉलेज में एडमिशन लेने के बाद जो खर्च आता है मोटा मोटी पच्चीस हज़ार से छब्बीस हज़ार में B.Ed हो जाता है, दोनों साल मिला करके। अठारह सौ रुपया फॉर्म का चार्ज है फर्स्ट ईयर का और सेकेंड ईयर का, तो पच्चीस से छब्बीस हज़ार एक एवरेज आंकड़ा लेकर के चलिए, दो हज़ार आगे आना था एक हज़ार पीछे। तो ये गवर्नमेंट कॉलेज का आपका हो गया। अटेंडेंस पचहत्तर परसेंट एकदम कंपलसरी है, नहीं करते हैं तो आपका फॉर्म नहीं भरने दिया जाएगा। ये खर्च हो गई। मैंने यहाँ पर लिखा है एक लाख सत्तर हज़ार, ये प्राइवेट कॉलेज का फ़ी है। लगभग तीन सौ प्लस कॉलेज बिहार में जो है प्राइवेट कॉलेज है B.Ed के लिए।
अच्छा, एक सत्तर मैंने यहाँ पर इसलिए लिखा है क्योंकि एक लाख पचास हज़ार दोनों साल का तो फी ही है, एक पचास फी है। उसके बाद बीस हज़ार रुपया मैंने इसलिए रखा है कि फर्स्ट ईयर का जब फॉर्म भराता है ना तो आपसे पचपन सौ, पाँच हज़ार, आठ हज़ार, दस हज़ार ऐसे कॉलेज मांगती है, डिपेंड करता है कॉलेज कैसा है। फर्स्ट ईयर में मोटा मोटी हम मान के चलते हैं पाँच हज़ार फर्स्ट ईयर में, सेकेंड ईयर में भी हम मान के चले पाँच हज़ार, तो दस हज़ार हमारा हो गया फॉर्म का चार्ज। उसके बाद student practical assignment, marksheet, admit card देना लेना दस हज़ार इस पर और रख लीजिए, बीस हज़ार वो हो गया और डेढ़ लाख ये हो गया। मैंने B.Ed कर रखी है प्राइवेट कॉलेज से, मैं इन चीज़ों को जानता हूँ बिहार के जो भी कॉलेजेस हैं वो कैसे काम करती है। बहुत सारे कॉलेज बहुत अच्छे भी हैं और कुछ कॉलेज तो ऐसा है जो मार्कशीट भी आपको देगा तो कहेगा कि पैंतीस सौ रुपया लाओ। तो B.Ed किसी भी प्राइवेट कॉलेज से आप करना चाहते हैं तो कोशिश कीजिए कि जो लोग, जो स्टूडेंट वहाँ से कर चुके हैं पहले से, उनसे हम पूछ लें कि कितना पैसा ऐठे हुआ है कॉलेज, समझे, इस बात का ध्यान रखिएगा, एक बार फीडबैक जरूर ले लीजिएगा। तो एक सत्तर मोटा मोटी मान के चलिए ना B.Ed में, थोड़ा बाकी आपके आने जाने का खर्च, रहने होने का खर्च मैंने इसमें नहीं जोड़ा है, एक सत्तर हो गया। अच्छा, आप B.Ed कर लेते हैं तो फिर बात आती है सीटेट पास करो, स्टेट पास करो। क्या आप लोग चाहते हैं कि सीटेट क्या है, आ, कौन करवाती है, कब कब करवाती है, और स्टेट क्या है, सीटेट और स्टेट दोनों है क्या, दोनों में क्या अंतर है, इस पर एक वीडियो बने तो इस वीडियो के कमेंट में आप अपनी राय रख सकते हैं कि हाँ सर सीटेट और स्टेट में क्या अंतर है, दोनों एग्जाम दोनों देना पड़ेगा या दोनों में से कोई एक देंगे तो मेरा काम चल जाएगा। तो कमेंट कीजिए, उस पर हम पूरा एक्सप्लेन कर देंगे। तो चलिए, आपने B.Ed भी कर लिया, इतना पैसा भी लगा लिया, आपने सीटेट हो या स्टेट आपने पास कर लिया, तो कम से कम किस क्लास को पढ़ाने के लिए, किस क्लास तक शिक्षक बनने के लिए हम एलिजिबल हो जाते हैं, थोड़ा हम ये भी देख लें। तो स्टूडेंट, यदि आपने B.Ed कर रखा है तो आप सिक्स टू एट के लिए, पहले तो वन टू फाइव भी था, लेकिन 2023 में सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि नहीं, B.Ed वाले वन टू फाइव में आप नहीं जा सकते हैं, D.El.Ed वाला कोई रहने दीजिए। तो अब B.Ed वन टू फाइव से बाहर है, तो कहाँ है, six to eight, nine tenth, ये है आपका सिर्फ यदि आपने स्नातक कर रखा है और B.Ed कर लेते हैं तो सिक्स टू एट और नाइन टेंथ के लिए आप एलिजिबल हो जाते हैं शिक्षक बनने के लिए। लेकिन मैंने यहाँ पर लिखा रखा है इलेवेंथ ट्वेल्थ ए पी जी, यदि आप बाद में पीजी भी कर लेते हैं या पहले पीजी किए आप बाद में B.Ed कर रहे हैं, मतलब कि पीजी रहना चाहिए पहले हो चाहे बाद में, तो अगर पीजी रहेगा चाहे पीजी है तो आप एलेवेंथ ट्वेल्थ के लिए भी शिक्षक बनने के लिए एलिजिबल हो जाते हैं। तो कितने ऑप्शन, तीन ऑप्शन B.Ed करने के बाद, मतलब सिर्फ B.Ed करने के बाद दो ऑप्शन और मैंने पीजी कर ली तो तीसरा का ऑप्शन भी जुड़ जाता है। तो B.Ed का ये हो गया कि इतने सारे ऑप्शंस हमारे पास होते हैं।
अब हम D.El.Ed में आते हैं। यदि आप D.El.Ed करते हैं तो D.El.Ed में तो पहला है कि आपको बारहवीं पास होना चाहिए, किसी भी बोर्ड से बारहवीं एकदम कंप्लीट होने चाहिए। अब मोटा मोटी मान के चलिए ना कि पचास परसेंट होना चाहिए, इसमें भी पचास परसेंट, और यदि किसी आप रिजर्व कैटेगरी से आते हैं तो पैंतालीस परसेंट भी रहता है स्नातक चाहे B.Ed में, तो किया जा सकता है। तो मोटा मोटी मान के चलिए कि पचास परसेंट इंटर में होना चाहिए नंबर। उसके बाद इसके हम खर्च की बात करें तो इक्कीस से बाईस हज़ार रुपया जो है आपको सरकारी D.El.Ed कॉलेज में जो है कि लगता है दोनों साल मिला करके। आ, बस इसमें जो मैं फ़ी आपको बता रहा हूँ ना, बस दो चार हज़ार इधर उधर हो सकता है, इतना आप मान के चलिएगा। ये हो गया। अच्छा, ये भी ये बात है कि D.El.Ed सरकारी कॉलेज लगभग एक तो अड़तीस जिला है बिहार में, तो अड़तीस जिला में एकदम कंपलसरी है कि सरकारी D.El.Ed कॉलेज है ही। कुछ डिस्ट्रिक्ट ऐसे हैं जहां पर एक से अधिक सरकारी जो है कि D.El.Ed कॉलेज है, तो मोटा मोटी पैंतालीस से पचास के आसपास मान के चलिए कि सरकारी D.El.Ed कॉलेज है। और हर कॉलेज में यदि सौ सौ सीट है और हमने पचास मान के रखा कि गवर्नमेंट कॉलेज D.El.Ed के लिए, तो पाँच हज़ार सीट है। इसमें थोड़ा होता है कि इसके अपेक्षा ज़्यादा चांसेस होते हैं कि सरकारी D.El.Ed कॉलेज मिल जाता है। ये डिपेंड करता है कि आपने एंट्रेंस एग्जाम में कितना अच्छा स्कोर किया। तो इसमें थोड़ा, क्योंकि इसमें सात आठ सौ सीट है, इसमें मान लीजिए कि पाँच हज़ार सीट है गवर्नमेंट कॉलेज के लिए, तो इसके अपेक्षा इसमें सरकारी कॉलेज मिल जाता है। तो सरकारी कॉलेज आपको मिल जाता है तो इक्कीस से बाईस हज़ार में हो जाएगा। अटेंडेंस पचहत्तर परसेंट कंपलसरी है। यदि नहीं हुआ सरकारी कॉलेज में तो मैंने यहाँ पर एक लाख तीस हज़ार लिख करके रखा है। ऐसा इसलिए क्योंकि एक लाख बीस हज़ार तो आपको प्राइवेट कॉलेज में कोर्स का फी ही देना पड़ेगा। दस हज़ार मैंने ऊपर से ऐड कर लिया है वही फर्स्ट ईयर का फॉर्म भरने में। हालांकि मैंने दस हज़ार कम में ऐड किया है, दस हज़ार और आप ऐड कर लीजिए, एक चालीस मान के चलिए। फर्स्ट ईयर का फॉर्म भरने में, सेकेंड ईयर का फॉर्म भरने में, इसमें भी वही बात है, असाइनमेंट जमा करने में, प्रैक्टिकल जमा करने, एडमिट कार्ड देने, मार्कशीट देने, सी एल सी देने, सब कॉलेज ऐसे करती है। तो एक चालीस आप मोटा मोटी मान के चलिए D.El.Ed का आपको इतना खर्च लग जाएगा। दो साल का कोर्स ये भी है, दो साल का कोर्स ये भी है, B.Ed और D.El.Ed योग्यता के अनुसार है। यदि आप D.El.Ed कर लेते हैं तो किस क्लास के शिक्षक बनेंगे? सिर्फ one to five, six to eight मैंने इसलिए ले रखा है, यहाँ पर लिख रखा है, यहाँ वाला कंडीशन है कि इफ ग्रेजुएशन है आपके पास तो सिक्स टू एट के लिए भी शिक्षक बन सकते हैं। सीधे आपके पास इंटर है प्लस में D.El.Ed है, ग्रेजुएशन नहीं है तो सिर्फ वन टू फाइव, और आपके पास ग्रेजुएशन भी है और आपने D.El.Ed भी कर रखा है तो लाजमी है कि इंटर तो होगा ही, तो इंटर की हम बात क्यों करें। तो ग्रेजुएशन यदि है और D.El.Ed है तो सिक्स टू एट के लिए भी आप शिक्षक बन सकते हैं। तो D.El.Ed में क्या ऑप्शन, दो ऑप्शन, ठीक, मतलब ऐसे तो एक ही ऑप्शन वन टू फाइव, लेकिन ग्रेजुएशन कर लेते हैं तो मेरे पास ये दोनों ऑप्शन आ जाता है। B.Ed में क्या ऑप्शन, ऐसे में तो दो ऑप्शन, लेकिन हम पीजी कर लेते हैं तो तीसरा को ऑप्शन जुड़ जाता है, तो उसमें तीन ऑप्शन, इसमें तमाम स्टूडेंट आप देख पा रहे हैं दो ऑप्शन। इसमें पीजी करने के बाद यदि पीजी होता है तो आप नेट की भी, नेट का भी आप फॉर्म भर सकते हैं। असिस्टेंट प्रोफेसर के लिए भी आप नेट एग्जाम निकालने के बाद एलिजिबल हो जाते हैं। पीजी के बाद आप पीएचडी भी कर सकते हैं। अब आपको क्या करना चाहिए तमाम स्टूडेंट, आपको ऐसा लगता है कि मेरे पास स्नातक है या मैंने स्नातक में एडमिशन ले रखा है, दो साल हो गया या तीसरा का साल चल रहा है, तो रुक जाइए। मेरे हिसाब से तो B.Ed ही होगा अच्छा, लेकिन आप ये सब मिला लीजिएगा, ये सब मेजरमेंट कर लीजिएगा। लेकिन आपने अभी अभी इंटर की परीक्षा पास की है या इंटर पास करने वाले हैं, आपको लगता है कि हमें जल्दी कर लेना चाहिए, तो मेरे हिसाब से इंटर आप है तो फिर D.El.Ed मेरे हिसाब से तो ठीक है, लेकिन यहाँ पर ऑप्शन भी देख लीजिएगा, ठीक, ये दो ऑप्शन। ग्रेजुएशन बाद में डिस्टेंस से कीजिए या रेगुलर से कीजिए, आप देख पा रहे हैं D.El.Ed प्लस ग्रेजुएशन दोनों रेगुलर में नहीं कीजिएगा वरना गड़बड़ा जाएगा। दो कोर्स रेगुलर में नहीं कर सकते हैं आप, एक डिस्टेंस से कीजिएगा तो वो चल जाएगा। तो खर्च मैंने बता दिया, क्वालिफिकेशन मैंने बता दिया, कितना चांसेस है। और एक चीज़ आपके दिमाग में ये आता है कि D.El.Ed कर लेंगे तो जल्दी नौकरी मिल जाएगा, तो ये आपके भाग के ऊपर डिपेंड करता है। हो सकता है कि आपने D.El.Ed पास कर लिया, जस्ट सीटेट का एग्जाम दिए, सीटेट भी निकल गया, जस्ट बीपीएससी आ गया, बीपीएससी का एग्जाम दी वो निकल गया, शिक्षक बन गए। तो कभी-कभी लक पर भी डिपेंड करता है। कभी-कभी हो जाता है कि D.El.Ed किए हुए हैं, चार बार से सीटेट दे रहे हैं, निकल ही नहीं रहा है, या चार बार से सीटेट दिए निकल गया। फिर शिक्षक भर्ती के लिए अब तो बीपीएससी बोल दिया कि हर साल जो है कि हम एग्जाम लेंगे तो हर साल शिक्षक बहाली होगी, बिहार की हम बात कर रहे हैं। नहीं तो सीटेट निकालने के बाद इंतजार कर रहे हैं शिक्षक बहाली, अब दो साल में आया, चार साल में आया, तीन साल में आया, तो वहाँ पर टाइमिंग लग जाता है। तो मोटा मोटी जो है कि तय कुछ भी नहीं है, बस अपना काम है कि करते रहना है, जो होगा जो करेंगे ऊपर वाले करेंगे। जल्दी भी हो सकता है, लेट भी लग सकता है। इसमें भी वही हालत है B.Ed में भी कि B.Ed कर लिए, देखिए सिक्स टू एट बनने के लिए सीटेट आता है, सीटेट पास करना पड़ता है, लेकिन जैसे ही नाइन टेंथ और एलेवेंथ ट्वेल्थ की बात आती है तो वहाँ पर सीटेट नहीं, वहाँ पर एस्टेट हो जाता है। तो एस्टेट और सीटेट में क्या अंतर है आप कहें तो हम वीडियो बना दें। D.El.Ed वाले वन टू फाइव हो या सिक्स टू एट हो, दोनों के लिए सीटेट, इसका सीटेट अलग होता है, इसको अलग पास करना होता है, इसका सीटेट अलग होता है, इसको अलग पास करना होता है। तो मोटा मोटी जो मेजर चीज़ें थी समझाना मैंने आपको समझा दिया है। इसमें से आपको कुछ और लगता है कि नहीं इसके बारे में कुछ और भी बातें होनी चाहिए, ये बातें छूट गई है या वो एक टॉपिक बन सकता है, तो इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में अपनी बात रख सकते हैं, उस पर भी हम वीडियो बनाने की पूरी कोशिश करेंगे। तो B.Ed या D.El.Ed आपको क्या करना चाहिए, इस दोनों में से आपके, आपको आपका सवाल जो भी था उसका जवाब मिल गया होगा। कुछ और है तो कमेंट कीजिए। बहुत बहुत धन्यवाद आपका इस वीडियो को देखने के लिए।